बाइलिंगुअल Study में आपका मोस्ट welcome है। जी हाँ दोस्तों, आज आपके लिए मैं लेके आया हूँ जो Social Science का एग्ज़ाम हुआ Sent up exam Matric वाले का, जिनका 2022 में फाइनल एग्ज़ाम होना है, उसका आंसर की 100% सही आंसर की मिलेगा मेरे चैनल पर। तो मेरे चैनल के साथ जुड़िए और सभी सब्जेक्ट का सही करेक्ट आंसर की पाइए। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक नीचे दिया हुआ है। और बाकी सब्जेक्ट साइंस और आपने इंग्लिश का नहीं देखा है या दूसरे सब्जेक्ट का नहीं देखा तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ जा कर के देख सकते हैं। तो चलिए, सबका सेट एक ही होता है, जैसा कि आपको पता होगा, आपने एग्जाम दिया होगा तो पता हो गया होगा। बहुत इजी क्वेश्चन था एक तरह से कहा जाए, सब्जेक्टिव जो है थोड़ा ठीक ठाक था, लेकिन ऑब्जेक्टिव बहुत ईजी था क्योंकि 80 में 40 ही बनाना था। तो रूस की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? तो लेनिन ने किया था। ऑप्शन जो है आपका यहाँ पर सी बिल्कुल सही है। ये इसलिए भी आपको देख लेना चाहिए एक बार पूरा 80 का 80 क्वेश्चन को, क्योंकि आपका इससे बहुत सारा क्वेश्चन फाइनल में सेम टू सेम दे दिया जाता है, इस वजह से। बोल्शेविक क्रांति कब हुई? तो लेनिन के नेतृत्व में बोल्शेविक क्रांति नवंबर 1917 ईस्वी में हुई थी। तो ऑप्शन जो है आपका यहाँ सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, साइमन आयोग किस वर्ष भारत आया? तो किस वर्ष भारत आया आपको पता ही होगा, 27 में गठन हुआ तो 28 में भारत आया, तो ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंद चीन पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? तो भारत भी और हिंद चीन दोनों जगह पहुंचने वाले प्रथम व्यापारी कौन थे? पुर्तगाली। हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी को कोलन कहा जाता है, आपको पता होगा। जनसंख्या का घनत्व सबसे अधिक कहाँ होता है? तो जो जितना बड़ा नगर होगा वहाँ उतना बड़ा ज़्यादा जनसंख्या घनत्व होगा, जैसे महानगर, इससे ऊपर होता है मेगा सिटी। कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो कार्ल मार्क्स का जन्म आपका जर्मनी में हुआ था। ऑप्शन बी जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। Visvesvaraya iron and steel company कहाँ है? तो ये भद्रावती कर्नाटक में है। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं क्वेश्चन में क्या कर, अप्रैल थीसस किसने लिखी थी? तो लेनिन का है ये रचना अप्रैल थीसस। अगला देखते हैं, लखनऊ समझौता किस वर्ष हुआ? तो लखनऊ समझौता 1916 में हुआ। इसी में राजकुमार शुक्ल ने गांधी जी को चंपारण आने का आग्रह किया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो वेमेश चंद्र बनर्जी। यहाँ उमेश लग दिया, लेकिन अंग्रेजी देखिएगा तो आपको मिलेगा वेमेश चंद्र बनर्जी। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। विश्व व्यापार संगठन की स्थापना किस वर्ष की गई? तो जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में। डब्ल्यू टी ओ इसको शॉर्ट में कहते हैं या अंग्रेजी में कहते हैं वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। ये गेट का परिवर्तित रूप है। निम्न में से किस देश में मिश्रित अर्थव्यवस्था है? मिश्रित मतलब जहां पूंजीवादी और समाजवादी दोनों का मिला जुला रूप हो, जैसे भारत। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेवा क्षेत्र में कौन सी क्रियाएं शामिल होती है? तो सेवा क्षेत्र में कौन सी क्रियाएं शामिल होती है? तो आपका हो जाएगा यातायात, संचार, बैंकिंग। ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। अगला देखते हैं, राष्ट्रीय आय की गणना किस विधि द्वारा की जाती है? तो आय विधि, व्यय विधि, उत्पादन एवं मूल्य जोड़ विधि। तो इनमें से सभी हो जाएगा। ऑप्शन डी जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है।
अगले क्वेश्चन में देखते हैं, भारतीय बैंकिंग प्रणाली के शीर्ष पर कौन है? तो भारतीय बैंकिंग प्रणाली के शीर्ष पर सबसे ऊपर कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, आरबीआई जिसको कहते हैं, जिसका गठन 1935 में हुआ, राष्ट्रीयकरण जिसका उन्नीस सौ उनचास में हुआ। भारत की वित्तीय वर्ष, भारत का जो वित्तीय वर्ष है वो एक अप्रैल को स्टार्ट होता है और इकतीस मार्च तक चलता है, इसलिए आप सुनते होंगे मार्च क्लोजिंग, मार्च क्लोजिंग। तो ऑप्शन सी यहाँ बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन सी सेवा गैर सरकारी है? तो सरकारी सेवा और गैर सरकारी सेवा यहाँ पूछा जा रहा है। तो डाक सेवा, सैन्य सेवा, रेल सेवा ये सरकारी है। आपका जो मॉल सेवा है ये आपका गैर सरकारी है, मतलब जो सरकार के अंडर में नहीं हो। अगले क्वेश्चन में देखते हैं क्या कह रहा है, व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण चौदह बैंकों एक साथ हुआ था कब? उन्नीस सौ उनहत्तर में इंदिरा गांधी की सरकार में। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या होगा, गरीबों के कुचक्री की धारणा किस अर्थशास्त्री ने दिया था? तो ये रेगनर नॉक्स ने दिया था। ऑप्शन सी जो है इसका बिल्कुल सही है। अगला, निम्न में से कौन बीमारू राज्य नहीं है? देखिए नहीं को आप लोग जरूर देखिए, तो बिहार, मध्य प्रदेश, उड़ीसा है, कर्नाटक नहीं है। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। मंदार हिल किस जिला में? तो बिहार के मंदार झील जो है, मंदार हिल जो है ये बांका में है, बिहार में है और बांका में है। जिला पूछ रहा है यहाँ पे। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में, जो एक सींग वाले गंडा के लिए प्रसिद्ध है, फेमस है। संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ है? तो संजय गांधी जैविक उद्यान जो पटना चिड़ियाघर है उसका नाम है। ऑप्शन सी जो है यहाँ पर बिल्कुल सही हो गया। ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत कौन है? गैर पारंपरिक, पारंपरिक जो हमारे पूर्वज करते आ रहे हैं उसको पारंपरिक बोला जाता है, जो वर्तमान समय में किया जाता है उसको गैर पारंपरिक कहा जाता है। जैसे सौर ऊर्जा जिसको सोलर प्लेट भी कहते हैं, तो ये आपका सोलर एनर्जी हो गया सही आंसर। देश के बांधों को किसने भारत का मंदिर कहा है? तो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने ही कहा था। ऑप्शन जो है आपका सी बिल्कुल सही है। अगला, काली मृदा का दूसरा नाम क्या है? रेगुर मृदा, काली कपासी मृदा भी कहते हैं, रेगुर मृदा भी इसको कहते हैं। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। सत्ताईस में क्या है, सुनामी का प्रमुख कारण क्या है? तो सुनामी का है समुद्र में भूकंप आना आपका सुनामी का प्रमुख कारण है। सुनामी जापानी भाषा का शब्द है। पृथ्वी की सतह पर सर्वप्रथम पहुंचने वाला भूकंपीय तरंग किसको कहते हैं? प्राइमरी तरंग, जिसको पी वेव भी कहते हैं या पी तरंग भी कहते हैं। ऑप्शन जो है आपका यहाँ पर आपका ए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जलने में क्या प्राथमिक उपचार होना चाहिए? प्राथमिक उपचार जो है जो सबसे पहले किया जाना चाहिए, जलने में क्या हो, ठंडा पानी डालना जाना चाहिए। आपके बुक के अनुसार ये सही है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। वीडियो को लाइक एंड कमेंट करना न भूलें। साथ में अगर आपको चाहिए पीडीएफ तो आप कमेंट जरूर कीजिए, टेलीग्राम का लिंक वहाँ पर दिया जाएगा, वहाँ से आप देख लीजिएगा। भाखड़ा नंगल बांध किस नदी पर बना है? तो भाखड़ा नंगल बांध आपका सतलज नदी में बना है और ये कहाँ है? तो पंजाब में। तो ऑप्शन सी जो है आपका बिल्कुल सही है। अगला, भोपाल गैस त्रासदी में किस गैस का रिसाव हुआ था? तो मिथाइल आइसोसाइनाइड, इसको एम आई सी भी कहा जाता है शॉर्ट में, तो याद रखिएगा एम आई सी।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, राउरकेला इस्पात संयंत्र कहाँ? तो उड़ीसा में। आपका जो ऑप्शन बी जो है बिल्कुल सही है। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। पहला अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन कहाँ हुआ? तो रियो डी जेनेरो में हुआ। और दूसरा भी पूछा है, दूसरा आपका जोहान्सबर्ग में हुआ है। कपास की के लिए उपयुक्त मृदा क्या होता है? कपास के लिए मतलब यहाँ पर आपका रेगुर मृदा, मतलब काली कपासी मृदा या ब्लैक सॉइल जिसको कहते हैं, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। काली मृदा कपास के लिए काली मृदा उपयुक्त मानी जाती है। कौन प्राकृतिक आपदा विस्तृत क्षेत्रों को प्रभावित करती है, मतलब ज़्यादा एरिया को? तो देखिए बाढ़ सुखाड़ ये है ना लिमिटेड एरिया में आता है। भूकंप जो है ये ज़्यादा क्षेत्रों को प्रभावित करती है, तो ये आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला, विश्व में सबसे बड़ा प्रजातंत्र किस देश का है? तो सबसे बड़ा प्रजातंत्र पूछ रहा है, तो ये आपका हो जाएगा भारत का, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। अगले क्वेश्चन में कह रहा है हाल ही में कौन सा भारतीय राज्य दो केंद्र शासित प्रदेशों में बदल गया? तो जम्मू कश्मीर को क्या कर दिया गया, दो केंद्र शासित प्रदेशों में बदल गया गया, एक जम्मू कश्मीर दूसरा लद्दाख। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायती राज का उच्चतम स्तर क्या है? तो उच्चतम स्तर पूछ रहा, निम्नतम नहीं पूछ रहा। निम्नतम होता तो ग्राम पंचायत होता, लेकिन उच्चतम पूछ रहा तो आपका जिला परिषद, मतलब ग्राम पंचायत आपको पता ही है तीन स्तरीय होता है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद। मतलब पंचायती राज जो है आपका तीन स्तरीय होता है, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति, जिला परिषद। जिला परिषद सबसे ऊंचा और आपका जो ये है ग्राम पंचायत सबसे नीचा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से कौन संघ राज्य की विशेषता नहीं पूछ रहा है, यहाँ पर नहीं है। लिखित संविधान होना चाहिए, शक्तियों का विभाजन मतलब राज्य सरकार और केंद्र सरकार में होना चाहिए। आपका क्या नहीं होना चाहिए, तो आपका ये नहीं होना चाहिए, आंसर हो जाएगा एक पक्षीय विधायिका, मतलब न्याय स्वतंत्र न्यायपालिका होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। सी नंबर आपका आंसर बिल्कुल सही है। अगला है संपूर्ण क्रांति का नेतृत्व किसने किया? छात्र आंदोलन या संपूर्ण क्रांति, इसका नेतृत्व किसने किया था? जयप्रकाश नारायण ने, जिसको जे जेपी भी कहा जाता है और लोकनायक भी कहा जाता है। तो ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष सूचना का अधिकार एक्ट लागू किया गया था? सूचना का अधिकार जिसको हम लोग शॉर्ट में क्या करते हैं, आर टी आई, तो ये 2005 में लागू किया गया। ऑप्शन जो है आपका भी बिल्कुल सही है। भारत में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? तो भारत में आपका क्या है, संघीय प्रणाली है, लेकिन संघीय में क्या एकात्मक संघीय प्रणाली, मतलब कि यहाँ पर हम लोगों को एकल नागरिकता ही दी गई है, जबकि अमेरिका में दो है ना, दो दो जगह की नागरिकता मिलती है, एक राज्य का एक केंद्र का। अगला, क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम क्या है? तो अलगाववाद हो जाता है। इसमें क्या हो जाता है, अलगाववाद हो जाता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है।
महेंद्र सिंह टिकैत के नेतृत्व में भारत में किस आंदोलन को चलाया गया? तो किसको चलाया गया आपको? भारतीय किसान यूनियन आंदोलन को। ऑप्शन जो ए बिल्कुल सही है। चिपको आंदोलन आपको पता होगा, सुंदरलाल बहुगुणा। नर्मदा पता होगा आपको क्या है नर्मदा का, कमेंट करके बताइए। चिपको का सुंदरलाल बहुगुणा, देन <coughs> ठीक है, मेधा पाटकर याद ही होगा आपको। इसका दलित पैंथर का आप कमेंट कीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में निम्न में से भारत का सबसे पुराना राजनीतिक दल कौन है? तो सबसे पुराना कौन हो जाएगा यहाँ पर? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, क्योंकि इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई। किसने की ये आप कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन, विविधता के बीच सामंजस्य की स्थापना की सर्वाधिक क्षमता किस शासन व्यवस्था में होती है? तो सबसे ज़्यादा इसमें लोकतंत्र में होता है, डेमोक्रेसी में, जैसा कि भारत है एक लोकतांत्रिक देश। भारत में हुए उन्नीस सौ सत्तर सतहत्तर में चुनाव, आम चुनाव में किस पार्टी को बहुमत मिला? तो सेवेंटी सेवन में जो चुनाव हुआ उसमें किस पार्टी को मिला? तो जनता पार्टी को। भारत के प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बने? मोरारजी देसाई। मोरारजी देसाई। सूचना का अधिकार आंदोलन किस राज्य से शुरू हुआ? तो ये आपका दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान से हुआ। कहाँ से हुआ? राजस्थान से। अगला देखते हैं, सॉरी दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ नहीं है, ये राजस्थान से हुआ है सूचना का अधिकार। ये मतलब दो अक्टूबर को पंचायती राज का हुआ है, ये आपका सूचना का अधिकार राजस्थान से हुआ है, ठीक है, इसको दो हज़ार पाँच में लागू किया गया। भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ? तो भारतीय संविधान सभा का गठन 6 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुआ और पहली मीटिंग 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को। पहले जो अस्थायी अध्यक्ष थे वो कौन थे? डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। और अस्थायी अध्यक्ष कौन बने? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और प्रारंभिक समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भीमराव अंबेडकर। इतना याद रखिएगा। किस सूची के विषयों पर केंद्र तथा राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है? देखिए सूची तीन होती है, राज्य सूची, संघ सूची, समवर्ती सूची। तो समवर्ती सूची में दोनों बना सकता है, जबकि संघ सूची में केवल संघ, राज्य सूची में केवल राज्य। तो समवर्ती सूची में वैसे विषयों को रखा गया जो आपको दोनों के लिए महत्वपूर्ण रहता है। इसमें आपको पता ही होगा एक सौ विषय है संघ सूची में, सम राज्य सूची में आपका क्या है, छियासठ विषय है, और इसमें आपका समवर्ती सूची में आपका जा कर के बावन विषय है। अगला देखते हैं, भारत में वर्तमान में कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं? देखिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख के बनने के बाद नौ हो गया था, लेकिन फिर आपको 2020 ईस्वी में क्या किया, दमन एवं दीव और दादरा नगर हवेली को एक कर दिया गया, तो फिर से आठ हो गया। सात से हुआ नौ और दोनों को एक कर दिया तो एक घट गया तो हो गया आपका आठ। ये एकदम करेक्ट आंसर है। बहुत सारे चैनल वाले ने नौ बताया, वो गलत है, आप नेट में भी चेक कर सकते हैं। पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ सर्वप्रथम भारत के किस राज्य से हुआ? यही पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ जो है दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान से हुआ। किस जिला से हुआ आप कमेंट करके बताएं। बिहार पंचायती राज अधिनियम 2006 में महिलाओं को कितना प्रतिशत आरक्षण प्रदान किया गया? तो बिहार जो है 50 प्रतिशत आरक्षण देने वाला भारत का पहला राज्य। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, बाकी जगह तैंतीस परसेंट। निर्वाचित महापौर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो महापौर जो ग्राम जो है नगर परिषद में होता है या नगर पंचायत में होता है, नगर निगम में, तो इसका कितना होता है? पाँच वर्ष होता है। पानी की कीमत में वृद्धि के कारण कहाँ जनसंघर्ष हुआ था? जनसंघर्ष तो बोलिविया में आपको हुआ था पानी का रेट बढ़ाने की वजह से। अगला देखते हैं अंकोरवाट का मंदिर कहाँ है? तो कंबोडिया में। किसने बनाया? कमेंट करके बताइए अंकोरवाट का मंदिर किसने बनाया। गांधी जी चंपारण किस वर्ष आए? तो 1917 ईस्वी में आए। तीन कटिया पद्धति को समाप्त करने के लिए चंपारण सत्याग्रह चलाया। तो किसने दावत दिया था? आप कमेंट करके बताइए। किस पुस्तक को साम्यवादियों की बाइबल कहा जाता है? तो दास कैपिटल को कहा जाता है साम्यवादियों की बाइबल। और बाइबल को किस, इसको दास कैपिटल को किसने लिखा है? बहुत इजी क्वेश्चन है, देखते हैं आप इसका कमेंट करके सही आंसर बता पाते हैं या नहीं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया? तो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था गांधी जी ने। गोलमेज सम्मेलन तीन हुआ, प्रथम, द्वितीय, तृतीय, 1930, 1931, 1932। गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? तो लंदन में हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन है, मतलब कि भीमराव अंबेडकर हैं जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था? तो आपका लंदन में हुआ था। कब हुआ था चार्टिस्ट आंदोलन? कमेंट करके बताएं आप। अगला क्वेश्चन है, पटना में गोलघर का निर्माण किस उद्देश्य से हुआ था? तो अनाज भंडारण के उद्देश्य से। कब हुआ था? सत्रह सौ छियासी में। किसने किया करवाया था? तो जॉन गास्टिन ने। ठीक है, अगला क्वेश्चन, पूंजीपति वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोषण हुआ? तो किस वर्ग का? श्रमिक वर्ग का सबसे ज़्यादा हुआ, लेकिन मध्यम वर्ग और कृषक वर्ग का भी हुआ, तो इसलिए हो जाएगा इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन कब हुआ था? अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष मतलब आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, ये दोनों को जुड़वा बहन कहा जाता है, तो इन दोनों का एक साथ गठन हुआ 1944 ईस्वी में। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सैंतालीस से कार्य करना शुरू हुआ। विश्व आर्थिक मंदी की शुरुआत कब हुई? तो उन्नीस सौ उनतीस तीस में अमेरिका से। ऑप्शन बी जो है आपका बिल्कुल सही है। महात्मा गांधी ने किस पत्रिका का प्रकाशन किया? तो यंग इंडिया और हरिजन दोनों का किया था, इसलिए ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व में दूध का सर्वाधिक उत्पादक उत्पादन किस देश में होता है? तो ये याद रखिए अपने भारत में होता है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही है। अगला, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ था? आ गया, द्वितीय पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन 2002 में हुआ था, प्रथम उन्नीस सौ सत्तानवे में। इसी को ऑप्शन डी जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हुआ। बिहार में अति जल दोहन से किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ा है? किसमें जल में किस तत्व का संकेंद्रण बढ़ गया है? तो आर्सेनिक का। बिहार के जल में आपको आर्सेनिक ज़्यादा मिलेगा देखने को। ग्रीन बुक में शामिल किया गया है, तो ग्रीन बुक में शामिल किया गया असाधारण पशुओं की सूची को आप कमेंट करके बताएं कि ये ऑप्शन सही है या नहीं है।
गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ? तो गिर ग से गिर, ग से गुजरात, याद रखिएगा। ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही है आपका। अगला, एक टन इस्पात बनाने में कितने मैग्नीज का उपयोग किया जाता है? तो 10 केजी का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन जो है आपका बी बिल्कुल सही है। निम्न में से कौन ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? तो अनवीकरणीय कौन है यहाँ पर? अनवीकरणीय पूछ रहा है। देखिए जल, पवन, पेट्रोल, ये सब नवीकरणीय है। सॉरी, पेट्रोल यहाँ पर अनवीकरणीय है, सौर और जल, पवन ये अनवीकरणीय है। तो आंसर क्या हो जाएगा? डी। अगला क्वेश्चन, वर्षा ऋतु में कौन सी फसल बोई जाती है? तो वर्षा ऋतु में बोई जाती है यहाँ पर आपको खरीफ फसल बोई जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है? द्वितीय क्षेत्र संबंधित है कृषि क्षेत्र से औद्योगिक क्षेत्र, तो सही आंसर हो जाएगा औद्योगिक क्षेत्र से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पटना शहर किस नदी के किनारे? वेरी इजी क्वेश्चन, गंगा नदी के किनारे है। आपका शहर किस नदी के किनारे? कमेंट करके बताएं। निम्न में से कौन आपदा मानव जनित है? तो मानव जनित आपदा हो जाएगा आपका आतंकवाद, बाकी सब प्राकृतिक आपदा है। लेनिन की मृत्यु कब हुई? तो 1924 ईस्वी में लेनिन की मृत्यु हुई है। इसका जन्म कब हुआ था कमेंट करके बताएं। निम्न में निम्नांकित में कौन सामाजिक संरचना का अंग है? तो यहाँ पर हो जाएगा शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाएं, नागरिक सेवाएं, इनमें से सभी हो जाएगा। आंसर जो डी है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। एनडीसी का ऑप्शन सी बिल्कुल सही है। लास्ट क्वेश्चन आज का, भारत की वित्तीय राजधानी कहाँ है? तो अरे भारत की वित्तीय राजधानी मुंबई, और प्रशासनिक राजधानी आपको जैसा कि पता होगा तो कमेंट करके बताइए। चलिए आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।